भारतीय सिनेमा का एक ऐसा नाम जिन्होंने अपनी अदाकारी के साथ साथ डांस मूव्स के ज़रिए केवल भारत ही नहीं, बल्कि विश्व भर के सिनेमा प्रेमियों के बीच अपनी एक अलग पहचान बनाई है। एक चाल के छोटे से कमरे से निकलकर भारतीय सिनेमा में धूम मचाने वाले इस अभिनेता की कहानी भी किसी फ़िल्म की ही तरह है, जिसमें फर्श से लेकर अर्श तक का सफ़र देखने को मिलता है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं Jumping Jack के नाम से जाने जाने वाले फ़िल्म स्टार Jitendra कपूर की। आज jitendra अपना बयासीवां जन्मदिन मना रहे हैं। jitendra का जन्म 7 अप्रैल 1942 को पंजाब के अमृतसर में हुआ था। इनके पिता अमरनाथ और माँ कृष्णा कपूर ने इनका नाम रवि कपूर रखा था। इनका बचपन मुंबई की एक छोटी सी चाल में बीता, जहाँ उनका परिवार रहा करता था। उन्हें बचपन से ही पढ़ाई लिखाई से ज़्यादा नाच गाने का शौक रहा। एक बार वे अपने पिता के व्यवसाय के काम से वी शांताराम जी से मिलने गए, जहाँ उनकी प्रतिभा को देखते हुए वी शांताराम जी ने उन्हें जूनियर आर्टिस्ट के तौर पर अपनी फ़िल्म में काम दे दिया। बतौर जूनियर आर्टिस्ट jitendra ने वी शांताराम जी के साथ काफ़ी काम किया। सन उन्नीस में वी शांताराम जी ने फ़िल्म गीत गाया पत्थरों में jitendra को मुख्य भूमिका में लिया। इस फ़िल्म ने काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया और रवि कुमार इस फ़िल्म से Jitendra कपूर बन गए। सन उन्नीस सौ सड़सठ में आई फ़िल्म फ़र्ज़ ने jitendra को फ़िल्म इंडस्ट्री में एक अलग ही पहचान दिलाई और इस फ़िल्म से ही jitendra ने सिने प्रेमियों के दिलों पर कब्जा कर लिया। सफ़ेद शर्ट और सफ़ेद पैंट इनकी पहचान बन गए। इसके बाद सन उन्नीस सौ उनहत्तर में jitendra ने धरती कहे पुकार की दो भाई वारिस और खिलौना जैसी लगभग दस फ़िल्मों में काम किया। सत्तर का दशक jitendra के जीवन का शानदार दशक रहा, जो कि उनके कैरियर के साथ साथ निजी जीवन में भी यादगार बन गया। jitendra ने गुलजार साहब के साथ फ़िल्म परिचय, खुशबू और किनारा जैसी यादगार फ़िल्में की, जिन्होंने उनके फिल्मी करियर में चार चाँद लगा दिए। jitendra ने अपने फिल्मी करियर में लगभग हर हीरोइन और हर निर्माता निर्देशक के साथ काम किया और लगभग 300 फ़िल्में की। सन उन्नीस सौ तिरासी में श्रीदेवी के साथ jitendra ने फ़िल्म हिम्मत वाला में काम किया, जो कि सुपर डुपर हिट हुई। और इसके बाद jitendra ने श्रीदेवी के साथ लगभग एक दर्जन से भी ज़्यादा फ़िल्मों में काम किया। jitendra को सन 2002 में न्यूयॉर्क में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया गया। सन 2003 में Filmfare life time achievement award और साल 2005 में screen life time achievement award से नवाजा गया। सन 2014 में jitendra को दादा साहब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित किया गया।
तो ये थी Bollywood फिल्मों के जाने माने सितारे jitendra के जन्म दिवस के अवसर पर हमारी एक विशेष प्रस्तुति। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसी तरह की फिल्मी दुनिया के सफ़रनामे के लिए जुड़े रहिए मेरे चैनल से और लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। Thank you for watching.